हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha. Welcome to my channel for you and your child. Her parent का सपना होता है कि उनके बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ाई करें और आज के समय में बड़े बच्चों के साथ साथ छोटे बच्चों को भी कंपटीशन का सामना करना पड़ता है कि हर स्कूल में हर क्लास की लिमिटेड सीट्स होती हैं और अप्लाई करने वाले स्टूडेंट्स ज़्यादा होते हैं, इसलिए स्कूल को एक सिलेक्शन का प्रोसेस करना पड़ता है। कई स्कूलों में क्लास वन में एडमिशन के लिए लॉटरी का सिस्टम होता है, जिसमें आप अपने नाम डालते हैं और लॉटरी बेसिस पर जिनके नाम निकलते हैं उनका एडमिशन होता है। कई स्कूल में रिटन टेस्ट होते हैं, इसमें क्लास प्रेप के बेसिस पर रिटन एग्ज़ाम लिया जाता है, English, मैथ्स, Hindi का। घबराइए मत, सिलेबस बहुत ईजी होता है। और क्लास वन के admission test related sample test paper भी मैंने अपने चैनल पर subject wise English, maths, Hindi और EVS के बनाए हुए हैं। चाहे तो आप उसे देख सकते हैं अगर आपके बच्चे के स्कूल में रिटन टेस्ट होने वाला है। और कई स्कूलों में क्लास वन में एडमिशन के लिए बच्चों का कोई भी रिटन टेस्ट नहीं लिया जाता, केवल Oral Test लिया जाता है, जिसमें बच्चों को टीचर अपने पास बुलाती है और उनसे कुछ सवाल पूछे जाते हैं। हो सकता है कि जब टीचर बच्चे से सवाल पूछ रहे हो उसी रूम में पेरेंट्स भी वहाँ पे बैठे हों, और कई स्कूलों में केवल बच्चे को अपने पास बुलाते हैं और उनसे सवाल पूछते हैं। सिचुएशन चाहे जो भी हो, रिटन टेस्ट हो, Oral Test हो या किसी तरह का इंटरव्यू हो, कुछ सवाल मैंने इस वीडियो में आपसे शेयर किए हैं। इस वीडियो को अंत तक देखें, जिससे आपको पता चलेगा कि किस तरह के सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर कर दीजिए, जिससे बाकी पेरेंट्स की भी हेल्प हो। Question number one, how many sense organs do we have? हमारे कितने सेंस ऑर्गन होते हैं? Answer five. How many alphabets are there in the English language? अंग्रेजी भाषा में कितने अक्षर यानी अल्फाबेट होते हैं? Answer 26। Which animal is known as ship of desert? किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? Answer camel. Question number four, which part of a body you use to hear? आप अपने शरीर के किस हिस्से का प्रयोग सुनने के लिए करते हैं? आंसर ईयर, कान। Which insect makes a web? कौन सा कीड़ा जाले बनाता है? आंसर स्पाइडर यानी मकड़ा। Question number six, a dog lives in a dash. कुत्ते कहाँ रहते हैं? Kennel. Question number seven, which is the last letter of the English alphabet? अंग्रेजी वर्णमाला का आखिरी अक्षर कौन सा है? Answer Z. In which season we wear woollen clothes? किस मौसम में हम ऊनी कपड़े पहनते हैं? Answer winter. Question number nine, home of a pig is called. Pig के घर को क्या कहते हैं? Answer sty.
Question number 10, which animal has a black and white stripes on its body? किस जानवर के शरीर पर काले और सफ़ेद धारियां बनी होती है? Answer zebra. Question number 11, which month comes after May? मई महीने के बाद कौन सा महीना आता है? Answer June. Question number 12, how many colours you see in a rainbow? इंद्रधनुष में आप कितने रंगों को देखते हैं? Answer 7। Question number 13, mother of your father is your? आपके माता के पिता आपके क्या लगेंगे? Answer grandfather. Question number 14, the sun rises in which direction? सूर्य किस दिशा में उगता है? Answer east. Question number 15, which insect makes honey? कौन सा कीड़ा शहद बनाता है? Answer honey bee. Question number 16, which animal gives us wool? कौन सा जानवर हमें ऊन देता है? Answer sheep. Question number 17, how many moon we see in the sky? कितने सारे चंद्रमा हमें आकाश में दिखते हैं? Answer 1। Question number 18, name one fruit which is yellow in colour. एक फल का नाम बताएं जो पीले रंग का होता है। Answer banana. कोई भी फल का नाम बच्चा ले सकता है जो पीले रंग का है। Question number 19, how many sides a square has? Square के कितने साइड्स होते हैं? Answer 4। Question number 20, what is your mother tongue? आपकी मातृभाषा क्या है? अगर आपका मदर टंग Hindi है तो आप Hindi बोलेंगे, मराठी, गुजराती, बंगाली, जो भी आपकी भाषा है वो आप यहाँ पर बताएंगे। कुछ सवाल बच्चों से पिक्चर्स दिखाकर या फिर छोटे-छोटे टॉयज दिखाकर उनसे रिलेटेड सवाल पूछते हैं। फॉर एग्जांपल, एक छोटा सा टॉय दिखाया जो कि मंकी का है, बच्चे से पूछा जाए कि ये कौन सा जानवर है आप बताओ, तो मंकी, मंकी की स्पेलिंग क्या है, इस तरह के सवाल बच्चों से पूछे जा सकते हैं। तो छोटे-छोटे वर्ड्स की स्पेलिंग आपको याद कराना है। एनिमल, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, कॉमन चीज़ें जो हमें आसपास दिखती है उसके नाम बच्चों को आपको याद करवा लेना चाहिए। तो ये थे कुछ सैम्पल क्वेश्चंस जिस तरह के क्वेश्चंस Oral Test में पूछे जा सकते हैं। मेरे प्लेलिस्ट को आप चेक ज़रूर करें क्योंकि Class 1 Admission रिलेटेड बहुत सारे और भी वीडियो सब्जेक्ट वाइज दिए हुए हैं। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.